यहाँ पे सॉन्ग प्ले है और यहाँ पे माइक भी हमारा काम कर रहा है। तो आइए हम इसको ओपन करके दिखाते हैं कि इसमें किस प्रकार का सर्किट यूज किया गया है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं You Like Electronics। और दोस्तों यहाँ पे Woopker कंपनी का AK45 Pro ये एम्पलीफायर है। तो आइए इस एम्पलीफायर को बॉक्स से निकालते हैं और देखते हैं कि इसमें एम्पलीफायर किस प्रकार का है। तो दोस्तों यहाँ पे बॉक्स को ओपन करने के बाद यहाँ पे मेरा एक एम्पलीफायर निकलता है और इस एम्पलीफायर में पावर सप्लाई देने के लिए ये हमारा केबल आता है जो कि मेन 220 वोल्ट AC में इनपुट होगा और यहाँ से इस एम्पलीफायर में कनेक्ट होगा। उसके साथ यहाँ पे मैनुअल गार्ड दिया गया है, देखिए इसको किस प्रकार से यूज करना है सारा डिटेल्स इसमें दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे एक Remote मिलता है जो कि कुछ इस प्रकार का है, बहुत ही नॉर्मल Remote है। और यहाँ पे देखिए एंटीना के लिए हमारा कुछ इस प्रकार से एक वायर मिलता है जिससे हम एंटीना में कनेक्ट कर सकते हैं। तो आइए इसको साइड में रखते हैं और इस एम्पलीफायर को देखते हैं। तो देखिए ये जो हमारा एम्पलीफायर है दोस्तों, फ्रंट साइड में कुछ इस प्रकार का दिखता है और बैक साइड में कुछ इस प्रकार का। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको Woopker कंपनी का यहाँ पे ब्रांडिंग दिख जाएगा और यहाँ पे इसका मॉडल नंबर दिख जाएगा और जस्ट इसी के ऊपर जो है ऑन ऑफ के लिए एक स्विच मिल जाता है, Treble Bass और माइक वॉल्यूम। यहाँ पे देखिए माइक वन और माइक टू, इस एम्पलीफायर में आप दो माइक इजीली यूज कर सकते हैं एक साथ भी। तो माइक के लिए अलग से यहाँ पे पोटेंशियोमीटर दिया गया है जिससे आप माइक का साउंड कंट्रोल कर सकते हो। और यहाँ पे मेन वॉल्यूम दिया गया है और देखिए यहाँ पे डिस्प्ले है और इसमें आप जो है मेमोरी कार्ड, USB और Bluetooth कनेक्टिविटी इसमें लगभग 5.0 है, बहुत ही फास्ट इसका कनेक्टिविटी है। और इसमें देखिए दोस्तों यहाँ पे एसडी कार्ड के लिए जो कैमरा में जो एसडी कार्ड लगता है वो बड़ा वाला दिया गया है, छोटा वाला नहीं है। खैर कोई बात नहीं, इसमें Bluetooth से कनेक्ट करके हम बहुत ही ईजिली यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए यहाँ पे पांच बटन मिल जाते हैं। जो पहला वाला है वो मोड का है और ये वाला बैक का, प्ले पाउस का और ये नेक्स्ट का। और यहाँ पे जो आप एरो टाइप का देख सकते हो, जैसे हम इसमें सॉन्ग प्ले करेंगे USB से तो रिपीट के लिए है। जैसे अगर कोई सॉन्ग चल रहा है, मान के चलिए वो सॉन्ग को आपको बार बार सुनना है तो यहाँ से इसको सेलेक्ट करके उसी सॉन्ग को बार बार आप सुन सकते हो, तो रिपीट का है। मेन वॉल्यूम के साइड से आपको एक प्लास्टिक का ये डिजाइन दिया गया है जिसमें एलईडी ग्लो करेगा। तो आइए इसके बैक साइड में अगर हम देखें तो यहाँ पे एंटीना के लिए कुछ इस प्रकार का दिया गया है। पहले जो हम टीवी देखते थे उसमें एंटीना के लिए ऐसा ही सॉकेट दिया जाता था। तो यहाँ पे जो वायर दिया गया एंटीना का कुछ इस प्रकार से इसमें हम लगा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ऑडियो इनपुट यहाँ पे आप दे सकते हो। और यहाँ पे देखिए ये स्टूडियो एम्पलीफायर है, तो यहाँ पे आप दो स्पीकर को कनेक्ट कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पे स्पीकर का जो इम्पिडेंस है, जो ओम होता है, यहाँ पे चार ओम से लेकर सोलह ओम तक का भी इसमें सपोर्ट है। और यहाँ पे देखिए पावर सप्लाई के लिए दो सोर्स दिया गया है। एक तो आप यहाँ पे इजीली 220 वोल्ट डायरेक्ट दे सकते हो जिसमें केबल दिया गया है यहाँ पे, और उसके बाद अलग से आप एडेप्टर के थ्रू भी 12 वोल्ट 5 एम्पियर का एडेप्टर से इसको ऑपरेट कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे दोस्तों ये देखने से एम्पलीफायर आपको क्या लगता है, ये क्लास ए बी होगा या क्लास डी एम्पलीफायर होगा, और इसमें ट्रांसफार्मर भी नहीं है। तो आइए हम इसको ओपन करके दिखाते हैं कि इसमें किस प्रकार का सर्किट यूज किया गया है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, इस एम्पलीफायर को खोलने के बाद हमारा जो एम्पलीफायर का जो इंटरनल पार्ट है कुछ इस प्रकार का है, और यहाँ पे देखिए कुछ इस प्रकार का है। तो यहाँ पे तीन सेक्शन यहाँ पे बना हुआ है। पहला तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये सेक्शन जो ऊपर में जितना है USB डिस्प्ले और ये बटन के लिए, ये ऑडियो पैनल इसको आप यहाँ पे बोल सकते हो। और जस्ट इसके नीचे वाला जो आप देख सकते हो इसमें एक ऑप एम्प आईसी लगा हुआ है पैंतालीस अंठावन, ये बेस टेबल के लिए हो। और यहाँ पे देख सकते हैं माइक इको के लिए जो छोटा सा ट्रांजिस्टर के थ्रू सर्किट बनाया गया है। तो यहाँ पे ये बेस टेबल और माइक के लिए हमारा बोर्ड है। उसके बाद यहाँ पे देखिए इसमें ट्रांसफार्मर नहीं है और पावर सप्लाई विथ एम्पलीफायर इसी बोर्ड पे जो है देखिए यहाँ पे ये एम्पलीफायर सेक्शन है और ये क्लास डी एम्पलीफायर है दोस्तों। ये जो हमारा आईसी लगा हुआ है इस पे तो हीटसिंक लगा हुआ है, लेकिन अगर हम साइड से देखें तो छियासी तिहत्तर जो आईसी आते हैं उसी प्रकार के यहाँ पे आईसी लगा हुआ है। लेकिन ये जो आईसी है अब छियासी तिहत्तर है या कोई अदर भी हो सकता है, क्योंकि देखने से छियासी तिहत्तर जैसा ही आईसी दिख रहा है मुझे। और ये जो एम्पलीफायर है दोस्तों 40 वाट प्लस 40 वाट आउटपुट करता है, जैसा हमें डाटा शीट में दिखाया गया है। और यहाँ पे देखिए ये हमारा पावर सप्लाई बना हुआ है। तो मैंने आपको पहले बताया था कि आप इसमें दो तरीका से सप्लाई दे सकते हो। एक तो यहाँ पे आप डायरेक्ट 220 वोल्ट एसी दे सकते हो, तो जब आप एसी से यहाँ पे ऑपरेट करेंगे तो यहाँ पे एक एडेप्टर लगा हुआ है, इसके थ्रू ये वर्क करेगा। और यहाँ पे 12 वोल्ट इनपुट देंगे जब आप एडेप्टर से, तो यहाँ ये डायरेक्ट काम करेगा। मुझे पहले लगता था ये क्लास ए बी एम्पलीफायर है, लेकिन खोलने के बाद मुझे पता चला कि यहाँ पे जो है क्लास डी का एक छोटा सा सर्किट बनाया गया है। तो इस प्रकार के अंदर में इसका जो है डिजाइन दिया गया है, बहुत ही कॉम्पैक्ट साइज में इसको बनाया गया है और बहुत ही हल्का एम्पलीफायर है दोस्तों। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो बटन का जो ये मटेरियल दिया गया है ये रबर का दिया गया है, ऐसा नहीं है कि प्लास्टिक का, ये रबर का है। यहाँ पे देखिए ये रबर का है, जिससे ग्रिप जो है बहुत ही अच्छा बनेगा। तो आइए इसको हम फटाफट से बॉडी को लगाते हैं और इसका साउंड टेस्ट करते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे इस एम्पलीफायर पे दो स्पीकर को लगा दिया है और इसमें मैंने पावर सप्लाई भी दे दिया है। तो आइए इसको हम ऑन करते हैं और देखते हैं कि ये हमारा एम्पलीफायर किस प्रकार से काम करता है। यहाँ पे स्विच को ऑन करते हैं और यहाँ पे देखिए ये जो हमारा डिस्प्ले में जो कलर है ये भी हमारा ब्लू है और यहाँ पे वॉल्यूम के पास में भी ब्लू कलर है। यहाँ पे देखिए मैं इसमें मोड को चेंज करता हूँ। ये Bluetooth मोड है और ये एफएम मोड है। यहाँ पे लाइन इन है। तो आइए इसमें हम सॉन्ग को प्ले करते हैं। यहाँ पे मैं USB के थ्रू सॉन्ग को प्ले करूँगा। यहाँ पे साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे मैं आपको माइक को यूज करके दिखाता हूँ। तो इसमें मैं जो माइक यूज करने वाला दोस्तों, देखिए यहाँ पे ये जो डायनेमिक माइक आता है उसको मैं यूज करने वाला हूँ। इसमें आप एक साथ दो माइक यूज कर सकते हैं। मैं अभी यहाँ पे चेक करने के लिए सिर्फ एक माइक यूज कर रहा हूँ। और ये माइक जो है आप किसी भी मोड पे आप यूज कर सकते हो, चाहे वो एफएम मोड हो या USB मोड हो या Bluetooth मोड पे हो।
हेलो,
यहाँ पे देखिए माइक के लिए जो है ये वॉल्यूम अलग से दिया गया है, जिसमें आप माइक को अलग से कंट्रोल कर सकते हो।
हेलो चेक, हेलो हेलो.
और दोस्तों यहाँ पे माइक जब आप यूज करेंगे तो हल्का सा इसमें नॉइस आ रहा है, तो इसमें अगर बॉडी से एक वायर हम ग्राउंड कर दें तो ये बिल्कुल कम हो जाता है, जो कि सिर्फ माइक मोड पे ही ऐसा आ रहा है।
हेलो चेक, हेलो. और इस माइक में आप बेस Treble को भी कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ पे देखिए बेस Treble यहाँ पे जो है बहुत ही इजीली आप यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हो।
ऐसा नहीं है कि बेस और Treble सिर्फ म्यूजिक के लिए है, बेस Treble माइक में भी काम करता है बहुत अच्छा से।
Hello check, hello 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 check, hello check, hello. Mic भी बहुत अच्छा से काम कर रहा है। मैं यहाँ पे इस सॉन्ग को प्ले करके भी दिखा देता हूँ। हेलो चेक, देखिए यहाँ पे सॉन्ग प्ले है और यहाँ पे माइक भी हमारा काम कर रहा है।
हेलो चेक। म्यूजिक यहाँ से अगर बंद रहेगा तो आप अलग से भी इसका जो पोटेंशियोमीटर दिया गया है यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। और यहाँ पे मैंने आपको जैसा बताया कि दो माइक यूज कर सकते हो। तो बहुत अच्छा से काम कर रहा है। इसमें जो फंक्शन है काफ़ी अच्छा से काम कर रहा है।
इसमें इको का फंक्शन नहीं दिया गया है, अगर इको का फंक्शन रहता तो और अच्छा रहता। खैर कोई नहीं, माइक का ऑप्शन दे दिया है, यही बहुत बड़ी बात है। तो यहाँ पे आपने देखा दोस्तों कि ये जो हमारा एम्पलीफायर है साउंड क्वालिटी के मामले में तो अच्छा ही है, जितना 40 वाट देना चाहिए। बाकी सब कुछ इस एम्पलीफायर का मुझे बहुत ही अच्छा लगा। अगर आप इस एम्पलीफायर को लेना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसको परचेस कर सकते हैं। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।